दोस्तो वाट्सप अपनी नई पोलीशी को लेकर काफी चर्जा में आया था लेकिन लोगों के द्वारा अन्य मेसेजिंग एप जैसे सिगनल, टेलिग्राम या आधर एप पर माइगरेट होने पर वाट्सप ने एपनी नई पोलीशी को पोस्टपॉन कर दिया था तब से लोगों ने वाट्सप के एक अल्टरेनेटी ऊप्लिकेशन को ढूनना स्टार्ट कर दिया था तो आज की इस वीडियो में मैं आपको वाट्सप के एक अल्टरनेटी एप Google चैट या Gmail चैट के बारे में व्यात करने वाला हूँ तो चलिए, सुरू करते हैं जी हाँ दोस्तो इसको Google चेट कहूं या Gmail चेट कहूं या फिर Hangout चेट कहूं क्योंकि इसको Google ने Gmail के अंदर समाइत करके चेट का ओप्शन दे दिया है Google ने इसको Android वा iOS यूजर के लिए लॉंच कर दिया है जिससे आप इसको WhatsApp की तरह यूज कर सकते हैं तो चलिए बताता हूँ आपको क्या क्या करना होगा अपने फॉन में तो सबसे पहले Gmail में जेट ओप्शन ओन करने के लिए या Google जेट ओन करने के लिए प्ले स्टोर पर जाके आपके Google या Gmail को अपडेट करना है तो मैं या पर लिक देता हूँ Gmail यह आ गया है इसको तो मैंने इसको अपडेट कर दिया है तो आपके नई कर रखा हो तो आप कर देना इसके बाद इसको ओपन करना है ओपन करने पर कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देता है नीचे के साइड में आप देख सकते है mail और mail का option दिख रहा है तो इसको चेट को ओन करने के लिए त्री डोट पर left side में click करते हैं पर आपको जाना है setting में setting में जाके आपके जिस भी account से आपको चेट ओन करना है उस account को select कर लेता हूं तो यह आप देख सकते हैं इसमें नीचे जाने पर यह जनरल सेटिंग में चेट का option दिख रहा है तो मैं इस पर टिक कर लेता हूं यह pop-up window आ गई है welcome to chat in Gmail तो यह update होके यह देख सकते हैं नीचे के साइड में चार option आ गए है पहले दो ते अब चार हो गए है second number पे जो option दिख रहा है वो chat का है और third number पे है rooms का और चोदे number पे meet का option दिख रहा है जैसे WhatsApp पे अपन number share करके search करते थे उसी तरके इसमें एक ही फर्के only for Gmail से आपको search करना होगा या फिर नाम से तो मेह ने नाम से सर्च किया अभी मेरे गो नहीं मीला तो मेघ यहां पर त्राई किया जीमेल से तो में यहां पर ज GPU घुप कर देता हूँ मैं अन्याएस को अल्रेडी टार्छें कर रेकिया मैं यहाँ पर यहां लिग देता हूँ आप देख सकते हैं मैंने हाई लिखे बेज यह है एक बार और आपके सामने हाई लिखे बेज लिता हूँ और क्लिक करता हूँ तो यह देख सकते हैं हाई लिखा इसी तरह तरीके से आप यह देखो आ गया उपर मेसेज आ गया मेरे दोनों जीमेल आईडी इसी में ओन है तो आप देख सकते हैं और एक्टिव का option भी यह उपर की तरफ दिख रहा है तो यह हिस्ट्री जोन के नीचे देख सकते हैं आपको फस्ट में इमेज सेंड कर सकते हैं और ऋन करके फोटो जैसे लिए देख सकते हैं और वीडियो को कर सकते हैं और यह गूगल कैलेंडर भी देख सकते हैं तो यह था option इसमें आप मैं रूम्स का लिखा देता हूं तो इसमें आप रूम्स यानि कि मेरे हिसाब से एक ग्रूप होगा तो इसको भी क्रियेट कर सकते हैं यह नीचे निचे न्यू रूम करके ऑप्शन आ रहा है मैंने एक यह बनाया है रूम टेक्निकल ओनली फॉर नाम लिखे गूगल चेट में चेट ओन करने के लिए आपको एक बात इंपेट बता देना चाहता हूं कि इसमें भी सामने वाले के फौन में Hangout एप्लिकेशन या फिर उसके फौन में भी G-mail में सब्सक्राइब के पास भी WhatsApp application होना चाहिए था उसी तरह के सामने वाले के भी जी मेल में चेट ऑप्शन ओन होना चाहिए आई होब यह वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक करें शेर करना वह इसी तरह की जानकरी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें तक तक के जाय है जाय बारत